Hello friends, myself Dr. Vikram Sharma and today I am here to talk about a very important topic, vitamin D. तो दोस्तों, vitamin D एक इतना जरूरी topic होता है कि लगभग हमारे OPD में जो हर व्यक्ति आता है, उससे इसके बारे में पता होता है और कितने लोग तो ये टेस्ट अपना खुद ही करवा किलाते हैं. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि vitamin D क्या होता है, शरीर में इसका क्या उपयोग होता है, किस तरह से vitamin D हमारे शरीर में बन सकता है, किस तरह के food से हम लोग vitamin D प्राप्त कर सकते हैं, और किस तरह से हम vitamin D की कमी को पहचान सकते हैं, और क्या क्या इसके treatment remedies होती है. तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि vitamin D होता क्या है तो दोस्तों vitamin D एक किसम का एक pro-harmone होता है हarmone का काम हमारे शरीर में ये होता है कि हमारे शरीर में जो different क्रियाएं चलती रहती है तो उनको एक तरह से facilitate करना मतलब ये एक किसम का चाबी होता है जिसके के बिना हमारे शरीर के अंदर जो different important क्रियाएं चलती रहती है उनके होने के लिए इन हार्मोन का होना आविशक होता है तो जहां तक vitamin D के हम बात करें तो लगबग हर सेल में vitamin D के receptors होते है vitamin D का बहुत important role होता है calcium absorption में मतलब हमारे शरीर में calcium के मात्रा किस तरह से regulate होती है कितना calcium हमारे शरीर में होता है तो vitamin D calcium के absorption में बहुत important role play करता है vitamin D हमारी immunity के लिए बहुत ज़्यादा आवशक होता है vitamin D का role होता है insulin regulation में मतलब insulin का जो secretion होता है sugar के level को maintain करने के लिए उसमें भी vitamin D का एक बहुत ही important role होता है इसके अलावा indirectly क्योंकि vitamin D calcium के absorption के लिए बहुत ज़्यादा आवशक होता है तो हमारी bone strength के लिए muscles की proper working के लिए vitamin D का बहुत ही important role होता है आगे बढ़ते हुए अब हम लोग ये समझते हैं कि vitamin D हमारे शरीर को किस तरह से प्राप्त होता है तो दोस्तों जो सबसे common तरीका होता है जिसके बारे में हम सभी लोग जानते है vitamin D हम लोगों को मिलता है sunlight से इसका मतलब ये नहीं है sunlight में vitamin D होता है हमारे शरीर में जो konsolesterol होती है sunlight उसको vitamin D में एक तरह से convert करती है तो इसलिए sunlight के exposure के बिना vitamin D हमारा skin नहीं बना सकता है और इसलिए ये recommended होता है कि हम लोगों को अपना कुछ समय धूप में definitely निकालना चाहिए ऐसे area जहां पे sunlight बहुत ही कम पाई जाती है वहां पे vitamin D का deficiencies भी काफी common होता है दूसरा जो तरीका होता है vitamin D प्राप्त करने का वो होता है हमारे food के दोरा परन्तो unfortunately बहुत सरे food elements में vitamin D नहीं होता है इसलिए कई बार हम लोगों को vitamin D के लिए supplements पर भी dependent होना पड़ता है अब हम लोग बात करते हैं कि यदि किसी कारणवश हमारे शरीर में vitamin D की कमी हो गई तो किस किसम के लक्षण हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं या किस किसम के प्रभाव हमारे शरीर पर पढ़ सकते हैं तो जैसा कि हम लोगों ने शुरू में बात किया था vitamin D बहुत ही important role play करता है calcium के absorption के लिए तो यदि आपके शरीर में calcium कम है तो क्या होगा आपके हड़ियां एक तरह से weak होने लग जाएंगी बच्च्पन के बात करें बच्चे के बात करें तो इस बीमारी को बोला जाता है rickets rickets में क्या होगा दोस्तों कि जो बच्चे के ribs हैं उसके end एक किसम से prominent हो जाते हैं इस condition को बोला जाता है rickets रोजरी दूसरा बच्चे के जो पैर हैं उसमें बाहर के तरफ घुमाव होने लगता है geno welcome मतलब आप लोगों ने देखा होगा कई बच्चों के पैर बहुत ज़्यादा बाहर के तरफ ऐसे मुड़े हुए होते हैं नौक नीज होती है तो वो भी एक vitamin D की deficiency का एक किसम का लक्षन होता है तो बच्चों के अंदर जब भी vitamin D की कमी होती है उससे rickets होने की संभावना होती है बड़े व्यक्ति में osteomalacia हो सकता है मतलब की calcium कम है तो आपके हड़ी एक तरह से कमजोर होगी हड़ी के अंदर fracture होने की संभावना काफी बढ़ जाती है और stress fractures काफी ज़्यादा हो सकते है मतलब यदि आपने हड़ी पे बहुत ज़्यादा load डाल दिया सबोज आपने बहुत लंबा मार्श कर लिया या आप किसी पहाड पे चड़ गए और आपके हड़ी उसके लायक नहीं है तो हड़ी में बहुत महीन बाल जैसे fracture होने लग सकते हैं इसे बोला जाता है stress fracture old age के अंदर यह देखा गया है कि जहाँ पर vitamin D की कमी होती है तो आप osteoporosis के लिए prone होते हैं मतलब आपके हड़ी बहुत ज़दा कमजोर हो सकती है और उसमें fracture होने की संभावना बहुत हलके injury से भी उसमें fracture हो सकता है तो इस तरह से vitamin D की कमी का पहला लक्षन हड़ी के अंदर कमजोरी आना दूसरा लक्षन आपकी immunity में काफी कमी हो सकती है और आप लोगों को बार-बार infection भी vitamin D की कमी के कारण हो सकते है mood changes भी vitamin D की कमी के साथ में देखे गए है हलका depression जैसे symptom भी वक्ती में देखे जा सकते है बाल ज़ड़ने जैसे समस्या है alopecia arita मतलब यह एक hair fall की समस्या होती है यह भी vitamin D की deficiency में commonly देखी जा सकती है insulin regulation में problem होगी और survey के हिसाब से यह भी देखा गया है कि जहाँ पर vitamin D की कमी होती है ऐसे वक्ती hypertension के लिए, diabetes के लिए और cardiac problems के लिए काफी prone होते है तो दोस्तों इस तरह से अब तक हम लोगों ने यह समझा कि vitamin D का हमारे शरीर में क्या हैमियत होता है किस तरह से हम vitamin D को प्राप्त कर सकते है food के माध्यम से या फिर sunlight के exposure से vitamin D की जब भी हमारे शरीर में कमी होती है तो किस किसम के लक्षण हम लोगों किसमें देखने को मिल सकते है शरीर में weakness हो सकती है, fatigue हो सकता है fracture की संभावना बढ़ जाती है, hair fall हो सकता है और mild depression जैसे symptom भी हम लोगों को आ सकते है तो दोस्तों इस वीडियो को देखना का धन्यवाद अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि vitamin D की deficiency को हम लोग कैसे assess कर सकते है आपके doctor किस किसम का treatment आपको दे सकते है और किस किसम के food में vitamin D की मात्रा उपलग्ध होती है जिनको आप लेके vitamin D की deficiency से अपना बचाव कर सकते है तो इस वीडियो को देखने का धन्यवाद stay active, stay tuned, thank you किसम वीडियो तरे कर दे देेक है अ